प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
पंद्रह जनवरी, सोमवार। पहला पाठ। सामुएल का पहला ग्रंथ, अध्याय पंद्रह, पद संख्याएँ सोलह से तेईस तक। सामुएल ने साउल से कहा, जाने दो, मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि प्रभु ने कल रात मुझसे क्या कहा। इस पर साउल ने उत्तर दिया, बताइए। सामुएल ने कहा, तुम भले ही अपने को छोटा समझते थे, फिर भी तुम इज़राइली वंशों के अध्यक्ष हो और प्रभु ने इज़राइल के राजा के रूप में तुम्हारा अभिषेक किया है। प्रभु ने तुम्हें यह आदेश देकर भेजा था, जाओ और उन पापी अमालेकियों का संहार करो और उनसे तब तक लड़ते रहो जब तक उनका सर्वनाश ना हो। तुमने क्यों प्रभु की आज्ञा का उल्लंघन किया और लूट के माल पर झपट कर वह काम किया जो प्रभु की दृष्टि में बुरा है? इस पर साउल ने सामुएल से कहा, मैंने प्रभु की आज्ञा का पालन किया। प्रभु ने जहां मुझे भेजा मैं वहां गया और अमालेकियों का संहार कर अमालेक के राजा आगाग को यहाँ ले आया। लेकिन जनता ने लूट के माल में सर्वोत्तम भेड़ों और बैलों को संहार से बचाकर ले लिया, जिससे वे उन्हें आपके प्रभु ईश्वर को बलि चढ़ाएं।
सामुएल ने उत्तर दिया, क्या होम और बलिदान प्रभु को इतने प्रिय होते हैं जितना उनके आदेश का पालन? नहीं, आज्ञा पालन बलिदान से कहीं अधिक उत्तम है और आत्मसमर्पण भेड़ों की चर्बी से बढ़कर है, क्योंकि विद्रोह जादू टोने की तरह पाप है और आज्ञा भंग मूर्ति पूजा के बराबर है। तुमने प्रभु का वचन अस्वीकार किया, इसलिए प्रभु ने तुमको अस्वीकार किया। तुम अब से राजा नहीं रहोगे। यह प्रभु की वाणी है।
संत मार्कुस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय दो वाक्य 18 से 22 तक। यूहन्ना के शिष्य और फरीसी किसी दिन उपवास कर रहे थे। कुछ लोग आकर ईसा से बोले, यूहन्ना के शिष्य और फरीसी उपवास कर रहे हैं, आपके शिष्य उपवास क्यों नहीं करते? ईसा ने उत्तर दिया, जब तक दूल्हा साथ है क्या बाराती शोक मना सकते हैं? जब तक दूल्हा उनके साथ है वे उपवास नहीं कर सकते हैं, किंतु वे दिन आएँगे जब दूल्हा उनसे बिछुड़ जाएगा, उन दिनों वे उपवास करेंगे। कोई पुराने कपड़े पर कोरे कपड़े का पैबंद नहीं लगाता, नहीं तो वो नया पैबंद सिकुड़ कर पुराना कपड़ा फाड़ देता है और चीर बढ़ जाती है। कोई पुरानी मशकों में नई अंगूरी नहीं भरता, नहीं तो अंगूरी मशकों को फाड़ देती है और अंगूरी तथा मशकें दोनों बर्बाद हो जाती हैं। नई अंगूरी को नई मशकों में भरना चाहिए। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ सैमुअल के पहले ग्रंथ से लिया गया था, अध्याय पंद्रह से। इस्राएली जनता की गुहार सुनकर ईश्वर ने इस्राएलियों को एक राजा दिया और इस्राएलियों का पहला अभिषिक्त राजा था साउल। ईश्वर ने सामुएल के द्वारा साउल का अभिषेक किया। जब साउल का अभिषेक हुआ, जैसा कि वचन में आप पढ़ेंगे, साउल को एक नया मन बन मिला, एक नया व्यक्ति बना वो। ईश्वर ने साउल को सामर्थ्य दिया, अधिकार दिया।
उन दिनों अमलेकी लोग इसराइलियों पर बराबर आक्रमण करते थे और उनको परेशान करते थे। इसलिए ईश्वर ने साउल से कहा कि तुम जाकर अमलेकियों को हराओ, उनका विनाश करो। मैं तुम्हें अधिकार भी देता हूँ और शक्ति और सामर्थ्य भी देता हूँ, लेकिन एक शर्त, उस देश से कुछ भी अपना देश नहीं ले आओगे। पुराने जमाने में जब राजा दूसरे राज्य पर आक्रमण करते थे, उसको हराने के बाद वहाँ से अच्छी अच्छी चीजें और यहाँ तक कि लोगों को भी अपना देश लेके आते थे। ईश्वर ने साउल से कहा कि तुम अमलेकियों के यहाँ से कुछ भी नहीं ले आओगे। लेकिन साउल ने अमलेकियों को हराया जरूर, लेकिन साउल ने और उसकी जनता ने वहाँ से मोटे मोटे गाय, बैल, भेड़ें और बकरे और अन्य चीजों को लेके आया। ईश्वर को यह अच्छा नहीं लगा। ईश्वर ने सामुएल से कहा कि मुझे दुख है कि मैंने साउल को इसराइल के राजा के रूप में नियुक्त किया है, क्योंकि उसने मेरे आदेश का पालन नहीं किया। और सैमुअल साउल के पास आता है और ये बताता है जिसके बारे में आज के पाठ में आपने सुना। सैमुअल जाके साउल से कहता है कि तुमने ये क्या किया है? ईश्वर ने मुझसे कहा है कि तुमने उसकी आज्ञा का उल्लंघन किया है। साउल ने कहा कि मैंने ईश्वर की आज्ञा का पालन किया। ईश्वर ने आदेश दिया कि मैं जाकर अमलेकियों को हराऊं और मैंने ऐसा किया। सैमुअल ने साउल से पूछा, क्या ईश्वर ने कुछ और नहीं कहा था? तो साउल ने कहा कि मैं इन सर्वोत्तम भेड़ों और बैलों को संहार से बचाकर लिया, जिससे वे उन्हें आपके प्रभु ईश्वर को बलि चढ़ाएँ। साउल ने कहा कि मैंने इन सारी इन सारी भेड़ों और जानवरों को इसलिए लिया है ताकि ईश्वर को बलि चढ़ाएँ। आप सुनिए, सैमुअल ने उत्तर दिया, क्या होम और बलिदान प्रभु को इतने प्रिय होते हैं जितना उसके आदेश का पालन? नहीं, आज्ञा पालन बलिदान से कहीं अधिक उत्तम है और आत्मसमर्पण भेड़ों की चर्बी से बढ़कर है। ये प्रभु की वाणी है। आज्ञा पालन बलिदान से कहीं अधिक उत्तम है और आत्मसमर्पण भेड़ों की चर्बी से बढ़कर है। आज्ञा पालन और आत्मसमर्पण।
एक विश्वासी के लिए ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं। वचन कहता है, आज्ञा पालन बलिदान से कहीं अधिक उत्तम है। प्रभु ईश्वर हमसे आज्ञा पालन चाहता है, ना कि बड़े-बड़े कार्य चाहता है। हम लोग अक्सर सोचते हैं कि बड़े-बड़े कार्य करने से प्रभु ईश्वर हमसे प्रसन्न हो जाएगा। वास्तव में प्रभु ईश्वर आज्ञा पालन चाहता है। मत्ती के सुसमाचार के अध्याय पांच वाक्य उन्नीस में प्रभु यीशु कहते हैं, मेरी इन आज्ञाओं में से छोटी सी छोटी आज्ञाओं का जो पालन करता है और दूसरों को ये करने को सिखाता है, वह ईश्वर के राज में बड़ा माना जाएगा। जो प्रभु की आज्ञाओं का पालन करता है वह ईश्वर के राज में बड़ा माना जाएगा। हमारे बड़े-बड़े कार्यों से नहीं, हमारे बलिदानों से नहीं, बल्कि हमारे आज्ञा पालन और आत्मसमर्पण से ईश्वर खुश होता है। मत्ती के सुसमाचार के एक बहुत सुंदर प्रसंग है। मत्ती के सुसमाचार के अध्याय सात में हम पढ़ते हैं, प्रभु यीशु ने कहा वाक्य सात में, मांगो और तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो और तुम्हें मिल जाएगा, खटखटाओ तुम्हारे लिए खोला जाएगा। लेकिन उसी अध्याय के वाक्य इक्कीस में आप पढ़ेंगे प्रभु ने क्या कहा है इक्कीस से लेकर। प्रभु कहते हैं, जो लोग मुझे प्रभु प्रभु कहकर पुकारते हैं उनमें से सबके सब स्वर्ग राज में प्रवेश नहीं करेंगे। जो मेरे स्वर्गिक पिता की इच्छा पूरी करता है वही स्वर्ग में, स्वर्ग राज में प्रवेश करेगा। आगे देखिएगा, आगे सुनिए। उस दिन बहुत से लोग मुझसे कहेंगे, प्रभु क्या हमने आपका नाम लेकर भविष्यवाणी नहीं की? आपका नाम लेकर अबदूतों को नहीं निकाला? आपका नाम लेकर बहुत से चमत्कार नहीं दिखाए? तब मैं उन्हें साफ-साफ बता दूंगा, मैंने तुम लोगों को कभी जाना नहीं, कुकर्मियों मुझसे दूर हटो। तो प्रभु की दृष्टि में आज्ञा पालन सबसे महत्वपूर्ण है। उत्पत्ति ग्रंथ के अध्याय उन्नीस में हम पढ़ते हैं, ईश्वर ने सोदोम और गोमोरा नगरों को नष्ट किया, लेकिन नष्ट करने से पहले वहां वास करने वाले लोत और उसके परिवार को ईश्वर बचाना चाहता था, क्योंकि वे धर्मी थे। और ईश्वर ने कहा कि छोड़कर, घर छोड़कर भागो। लेकिन ईश्वर ने फिर वहां एक शर्त रखी, कोई पीछे मुड़कर नहीं देखना।
लेकिन लोत की पत्नी ने दौड़ते समय मुड़कर देखा, क्योंकि उसका दिल घर पर था और वो नमक का खंबा बन जाती है। उत्पत्ति ग्रंथ के अध्याय तीन में हम पढ़ते हैं, आदम और हेवा से प्रभु ने कहा था, अदन बगान के बीचों बीच के उस वृक्ष का फल नहीं खाना, लेकिन उन्होंने आज्ञा का उल्लंघन किया और वे अदन बगान से बाहर किए गए। बाइबल में हमें बहुत सुंदर सुंदर उदाहरण मिलते हैं। गणना ग्रंथ के अध्याय बीस में हम पढ़ते हैं, जब इसराइलियों के पास पीने के लिए पानी नहीं था, ईश्वर ने मूसा को आदेश दिया, सारे इसराइलियों की इकट्ठा करो और चट्टान को आदेश दो कि हमें पानी दो। लेकिन मूसा का विश्वास कमजोर था, आदेश नहीं दिया, बल्कि वह छड़ी जिसके द्वारा बड़े-बड़े चिन्ह और चमत्कार मूसा किया करता था, चट्टान पर मारा और पानी निकला। ईश्वर मूसा से नाखुश हुआ और मूसा को प्रतिज्ञात देश में प्रवेश करने से रोका। आज्ञा पालन बलिदान से बढ़कर है, आत्मसमर्पण होम बलिदान से बढ़कर है। हमें सत्य को जानना चाहिए। और आज का सुसमाचार संत मार्कुस के सुसमाचार के अध्याय दो से लिया गया था। आज के सुसमाचार में उपवास के बारे में वाद विवाद आपने सुना। यहूदी धर्म नियमों और परंपराओं से जुड़ा हुआ था, बंधा हुआ था। यहूदी लोग नियम की पूर्ति पर और परंपराओं की पूर्ति पर ज्यादा जोर देते थे। आज के सुसमाचार में आपने सुना, यूहन्ना के शिष्य और फरीसी किसी दिन उपवास कर रहे थे। कुछ लोग आकर ईसा से बोले, यूहन्ना के शिष्य और फरीसी उपवास कर रहे हैं, आपके शिष्य उपवास क्यों नहीं करते? ईसा ने उत्तर दिया, जब तक दूल्हा साथ है क्या बाराती शोक मना सकते हैं? जब तक दूल्हा उनके साथ है वे उपवास नहीं कर सकते हैं, किंतु वे दिन आएँगे जब दूल्हा उनसे बिछोड़ जाएगा, उन दिनों वे उपवास करेंगे। पहली बात, यूहन्ना के शिष्य और फरीसी किसी दिन उपवास कर रहे थे, यानी लोगों को मालूम था कि वे उपवास कर रहे थे। उस जमाने में बहुत सारे यहूदी उपवास करते समय ये प्रकट करते थे, लोगों को दिखाते थे कि हम उपवास कर रहे हैं। तभी तो फरीसियों को पता चला कि वे उपवास कर रहे थे। लेकिन प्रभु यीशु मत्ती के सुसमाचार के अध्याय सोलह में बताते हैं, जब तुम उपवास करते हो तो किसी को इसका पता ना लगे।
किसी को इसका पता ना लगे, तुम्हारा स्वर्गिक पिता जो देखता है वही तुम्हें पुरस्कार दे। इसीलिए प्रभु यीशु अपने शिष्यों को समझाए कि तुम्हारा उपवास दिखाने के लिए नहीं होना चाहिए। प्रभु के जमाने में फरीसी लोग सप्ताह में दो बार उपवास करते थे, लेकिन जो लोग बारात में जाते थे उनको इस नियम से छूट था। जब वे बारात में जाते थे इस नियम से उन्हें छूट था। और प्रभु यीशु इसी बात को लेकर लोगों को समझाते हैं, जब तक दूल्हा उनके साथ है वे उपवास नहीं कर सकते हैं, लेकिन जब दूल्हा बिछुड़ जाएगा तब वे उपवास करेंगे। और वास्तव में ये हुआ भी। प्रभु यीशु की मृत्यु और पुनरुत्थान के बाद शिष्य उपवास और प्रार्थना में काफी समय बिताए। प्रेरित चरित्र को आप ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, आपको वहां पे मिलेगा कि जब भी शिष्य लोगों को किसी काम के लिए नियुक्त करते थे, उन पर प्रार्थना किया करते थे, उससे पहले वे उपवास और प्रार्थना किया करते थे। प्रभु यीशु ने उपवास पर जोर दिया और प्रभु यीशु ने स्वयं 40 दिन और 40 रात उपवास किया। और मार्कुस के सुसमाचार के अध्याय 9 में प्रभु ने शिष्यों को बताया, बिना उपवास और प्रार्थना के कुछ जाति के अपदूत हटाए नहीं जा सकते। यानी प्रभु ने स्वयं उपवास पर जोर दिया, लेकिन प्रभु का उपवास नियम की पूर्ति के लिए नहीं था, परंपरा की पूर्ति के लिए नहीं था, बल्कि आध्यात्मिक विकास के लिए, आध्यात्मिक जागृति के लिए, आध्यात्मिक शक्ति पाने के लिए, दूसरों के कल्याण के लिए था। हम विश्वासियों को इस बात को समझना जरूरी है। हमारे देश में भी लोग उपवास करते हैं और इस बात पर चर्चा करते हैं कि किन किन चीजों को परहेज रखना चाहिए। कभी-कभी उपवास के समय चालीसे के दौरान लोग फोन करके पूछते हैं, swamiji बताइए क्या-क्या खा सकते हैं। यानी उनके लिए भी उपवास किसी नियम की पूर्ति है। हमारे लिए उपवास आध्यात्मिक जागृति, उत्थान, आध्यात्मिक शक्ति के लिए, दूसरों के कल्याण के लिए और ईश्वर के प्रति अपने समर्पण और प्रेम को दिखाने के लिए होना चाहिए।
प्रभु यीशु ने लोगों को एक बात समझाया कि मैं जो आध्यात्म लाया हूं, मैं जो धार्मिकता लाया हूं, यह एक नई धार्मिकता है, एक नया आध्यात्म है। ये पैच वर्क नहीं है, पुराने से जोड़ने वाली बात नहीं है, मैं नया लाया हूं। इसको समझाने के लिए प्रभु यीशु दो बहुत सुंदर छोटे-छोटे दृष्टांत सुनाते हैं। प्रभु कहते हैं कोई पुराने कपड़े पर कोरे कपड़े का पैबंद नहीं लगाता, नहीं तो नया पैबंद सुकुड़ कर पुराना कपड़ा फाड़ देता है और चीर बढ़ जाती है। पुराने जमाने में जब कपड़ा फट जाता था तो दूसरा कोई कपड़ा उसके साथ जोड़कर सील दिया जाता था। प्रभु कहते हैं पुराने कपड़े पर नया कपड़ा नहीं जोड़ा जा सकता, क्योंकि नया कपड़ा जब सिकुड़ेगा तो पुराने कपड़े को चीर देगा। छोटा सा साधारण सा उदाहरण है जिसके द्वारा प्रभु ये बताना चाहते हैं कि मैं एक नया अध्यात्म, एक नई नैतिकता, एक नई धार्मिकता लाया हूं। दूसरा उदाहरण, कोई पुरानी मशकों में नई अंगूरी नहीं भरता, नहीं तो अंगूरी मशकों को फाड़ देती है और अंगूरी तथा मशकें दोनों बर्बाद हो जाती हैं। नई अंगूरी को नई मशकों में भरना चाहिए, नई अंगूरी को नई मशकों में भरना चाहिए। ये एक इशारा है, हम सबके लिए इशारा। बहुत सारे भाई बहन विश्वासी और मसीही भाई बहन पैच वर्क का अध्यात्म जीते हैं। प्रभु चाहते हैं कि हम पूरी तरह से नए बने। प्रकाशना ग्रंथ अध्याय 21 वाक्य 5 में प्रभु कहते हैं मैं सब कुछ नया बना देता हूं। प्रभु चाहते हैं कि हम अपने आप को पूरी तरह से शुद्ध करें, पवित्र करें, स्वच्छ करें और नई आध्यात्मिकता ग्रहण करें। प्रभु चाहते हैं कि हम पुरानी बातें त्याग दें और प्रभु के द्वारा दी जाने वाली उस आध्यात्मिकता को ग्रहण करें। प्रभु चाहते हैं कि उनकी कृपा हम नए हृदय में, नए मन में, नई आत्मा में ग्रहण करें। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं आज के सुंदर पाठों के लिए। तेरे एक एक वचन के द्वारा तू हमें चेतावनी दे रहा है, आह्वान कर रहा है, समझा रहा है। तू चाहता है कि हम लोग पूरी तरह से नए बने। तू चाहता है कि हम अपने हृदय, मन, आत्मा को नया बनाकर, स्वच्छ बनाकर तुझे ग्रहण करें।
तेरी आध्यात्मिकता को ग्रहण करें, धार्मिकता को ग्रहण करें, जो नैतिकता तू लाए उसे ग्रहण करें। प्रभु हमें इसके योग्य बना दे। ये प्रभु, ये सुन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए आशीष का दिन बने। हमारी इस प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।